सी ए ए पर बी जे पी का जन जागरूकता अभियान जारी है। इसी के तहत गोरखपुर में सी एम योगी आदित्यनाथ आज एक विशाल रैली को संबोधित करेंगे। रैली में सी एम योगी के अलावा केंद्र और प्रदेश के कई बड़े भाजपा नेता शिरकत करेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से गोरखपुर को जोड़ने वाले लिंक एक्सप्रेसवे के लिए जमीन देने वाले किसानों को सम्मानित करते हुए कहा कि यह लिंक एक्सप्रेसवे गोरखपुर के साथ साथ पूर्वांचल के विकास का बैकबोन बनेगा। उन्होंने कहा कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के निर्माण का कार्य भी युद्ध स्तर पर जारी है और इसी साल के आखिर में मुख्य मार्ग को यातायात के लिए खोल दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि दो साल पहले गोरखपुर में एयर कनेक्टिविटी तक नहीं थी और आज आठ हवाई जहाज यहां से उड़ानें भर रहे हैं। अपने बयान को लेकर राहुल गांधी मुश्किलों में हैं। उनके खिलाफ रांची कोर्ट ने समन जारी किया है। सभी मोदी चोर है के बयान पर यह समन जारी किया गया। राहुल को बाईस फरवरी को कोर्ट के सामने हाजिर होने का आदेश दिया गया है। आपको बता दें कि बीस करोड़ की मानहानि का केस राहुल गांधी के खिलाफ दाखिल किया गया है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने कहा कि यदि नागरिकता संशोधन कानून पारित हो गया है तो कोई भी राज्य इसे लागू करने से मना नहीं कर सकता है। सी ए ए को लागू करने से मना करना मुमकिन नहीं है और इसे लोग करने से इनकार करना असंवैधानिक होगा। सिब्बल ने इसके साथ ही केरल के राज्यपाल और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। सिब्बल ने कहा कि केरल के राज्यपाल को संविधान के बारे में कोई आइडिया नहीं है। उन्होंने ये भी बात केरल लिटरेचर फेस्टिवल में कही है। कपिल सिब्बल ने कहा कि अगर सी ए ए पास है तो कोई भी राज्य ये नहीं कह सकता कि हम इसे लागू नहीं करेंगे, वो संभव नहीं है, यह संवैधानिक है। आप इसका विरोध कर सकते हैं, आप विधानसभा में प्रस्ताव पारित कर सकते हैं और सरकार से कह सकते हैं कि इसे वापस लिया जाए। कांग्रेस नेता हार्दिक पटेल को अहमदाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया है। उनको राजद्रोह के मामले में गिरफ्तार किया गया। इस मामले में कोर्ट ने हार्दिक पटेल के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था और चौबीस जनवरी को हाजिर होने को कहा था। हालांकि उनको पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया है। अहमदाबाद की एक अदालत ने हार्दिक पटेल के खिलाफ पाटीदार आरक्षण समर्थक रैली के बाद हुई हिंसा के मामले में दायर राजद्रोह के एक केस में गैर जमानती वारंट जारी कर दिया था। अदालत ने सुनवाई के दौरान हार्दिक की लगातार गैर मौजूदगी की वजह से ये गैर जमानती वारंट जारी किया है। आज से शिरडी अनिश्चित काल के लिए बंद हो रहा है। दरअसल साईं बाबा की जन्मभूमि को लेकर विवाद गहराता ही जा रहा है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे द्वारा परभनी जिले के पास पाथरी को साईं बाबा की जन्मभूमि बताने और इसके विकास के लिए सौ करोड़ रुपए का बजट दिए जाने की घोषणा से यहां के लोग बेहद नाराज नजर आ रहे हैं। इस घोषणा का साईं बाबा संस्थान ट्रस्ट और यहाँ के लोगों ने विरोध करते हुए शिरडी को बेमियादी बंद कराने की घोषणा कर दी है।
जानी मानी अभिनेत्री शबाना आजमी को मुंबई के कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। शनिवार को एक सड़क हादसे में वो बुरी तरह से घायल हो गई थी। मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे पर खालापुर के पास ये हादसा हुआ। पहले उन्हें पनवेल के एम जी एम हॉस्पिटल ले जाया गया और जहां से बाद में कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी अस्पताल शिफ्ट किया गया। हादसे के वक्त जावेद अख्तर भी उनके साथ थे। उन्हें कम चोटें आई है। हादसे पर पी एम मोदी दुख जताते हुए उनके जल्द स्वस्थ होने की प्रार्थना भी किए हैं। अस्पताल में शबाना आजमी से मिलने बढ़ ही रहा है। होमगार्ड विभाग ने बड़ा फैसला लिया है। अब होमगार्ड विभाग की अटेंडेंस का ऑनलाइन प्रमाणीकरण होगा। डिप्टी पर लगातार सवाल उठने के बाद ये फैसला लिया गया है। व्यवस्था के अध्ययन के लिए दो अधिकारियों की नियुक्ति भी हुई है। उत्तर प्रदेश के कृषि शिक्षा एवं कृषि अनुसंधान मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने प्रयागराज माघ मेले में लगे कृष्णा मेले का उद्घाटन किया। इस मौके पर कृषि मंत्री ने किसानों के लिए राज्य एवं केंद्र सरकार द्वारा चलाए जा रहे कई कार्यक्रमों की जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि माघ मेले में किसान मेले के उद्घाटन का मकसद है कि किसी भी किसान को अपनी आमदनी को कैसे इजाफा कर सके और इसकी तकनीकी और वैज्ञानिक जानकारी के साथ तमाम ऐसे उपकरण जिनका कृषि में इस्तेमाल होता है, इसकी उन्हें जानकारी उपलब्ध कराई जाए, जिससे किसान अपने पुराने तौर तरीकों को बदलकर अपने उत्पादन के माध्यम से अपनी आमदनी को दोगुना कर सकेंगे। मुजफ्फरनगर में जिला कलेक्ट्रेट स्थित जिला पंचायतों के चौधरी चरण सिंह सभागार में केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान और बी जे पी के बुढ़ाना विधायक उमेश मलिक ने प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत सैकड़ों लाभार्थियों को मकानों की चाबियां सौंपी है। इस मौके पर सभागार में डी एम सिल्वा कुमारी सहित पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी भी मौजूद थे। कार्यक्रम में पशुपालन, डेयरी एवं मत्स्य पालन राज्य मंत्री संजीव बालियान ने मंच से लाभार्थियों को संबोधित करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास वितरण में किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया गया है और न ही किसी जनप्रतिनिधि ने किसी प्रकार का हस्तक्षेप किया है। जो वास्तव में जरूरतमंद है उसे ही आवास वितरित किए जा रहे हैं। मुजफ्फरनगर में एन एच अट्ठावन पर केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान ने दूसरे सी एन जी पंप का उद्घाटन किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि मुजफ्फरनगर में ये दूसरा सी एन जी पंप है, जिसे जिले के लिए बड़ी सौगात कहा जा सकता है, क्योंकि अब से पहले यहां सी एन जी पंप नहीं थे, जिससे लोगों को काफी परेशानी होती थी। मेरठ तक आ रहे रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम को मुजफ्फरनगर तक बढ़ाने की मांग की गई है। इसके लिए केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान नए जनपद के पांचों विधायकों को साथ मिलकर सी एम योगी से मुलाकात किए। उन्होंने रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम को मुजफ्फरनगर तक बढ़ाने की मांग की है, जो कि अभी तक दिल्ली से मेरठ तक स्वीकृत है।
बाराबंकी में राजस्थान से विधायकों का प्रतिनिधिमंडल पहुंचा है। इन विधायकों की इच्छा पद्मश्री से सम्मानित रामेश्वरम वर्मा की ऑर्गेनिक खेती देखने की थी। ये विधायक अपने विधानसभा अध्यक्ष सी पी जोशी के नेतृत्व में राजधानी लखनऊ में एक सम्मेलन में शामिल होने आए थे। वहीं से बाराबंकी में रामशरण वर्मा की खेती देखने पहुंचे। इन विधायक ने रामशरण वर्मा से राजस्थान आकर वहां के युवाओं को खेती की ट्रेनिंग देने के लिए भी आमंत्रित किया। भारत नेपाल सीमा पर तीन विदेशी को गिरफ्तार किया गया है। भारत नेपाल सीमा पर तैनात इमिग्रेशन के अधिकारी जांच कर रहे थे और इसी दौरान अधिकारियों ने नेपाल भाग रहे तीन विदेशी नागरिकों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि गिरफ्तार नागरिकों में से एक ऑस्ट्रिया का है तो वहीं दो लोग नेपाल के ही रहने वाले हैं। दोनों नेपाली भी फर्जी वोटर कार्ड और अन्य दस्तावेज के साथ भारत में रह रहे थे और इस संबंध में अपर पुलिस अधीक्षक ने कहा है कि ऑस्ट्रिया ने वीजा अवधि बढ़ा दी थी। मुजफ्फरनगर में बीस दिसंबर को सी ए ए के खिलाफ हुई हिंसा के दौरान मारे गए नूरा के परिवार वालों को समाजवादी पार्टी ने पांच लाख का चेक दिया है। इस दौरान सपा जिलाध्यक्ष प्रमोद त्यागी ने कहा कि परिवार को ये मदद अखिलेश यादव की ओर से दी गई है। संभल में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने सड़कों पर हुए गड्ढों में पेड़ पौधे लगाकर अनोखे अंदाज में सरकार के खिलाफ अपना विरोध दर्ज करवाया है। वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरह से एस पी के कार्यकर्ता सड़क पर भरे पानी में पौधे लगा रहे हैं। वहीं एस पी जिलाध्यक्ष फिरोज खान ने मौजूदा बी जे पी सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि प्रदेश सरकार के कई मंत्री गड्ढा मुक्त का नारा देकर हजारों करोड़ों रुपए डकार गए हैं, जिसके चलते सड़कों की हालात बहुत ही खस्ता बनी हुई है। सत्ताईस जनवरी से पांच दिवसीय गंगा यात्रा का आयोजन किया गया है, जिसको लेकर मुजफ्फरनगर के दिल्ली पौड़ी राजमार्ग थाने के पास से सफाई और अतिक्रमण के विरुद्ध अभियान चलाया गया है। अभियान में नगर पंचायत के सभी कर्मचारियों के साथ ही भारी संख्या में पुलिस बल मौजूद रहा। अतिक्रमण करने वाले लोगों को चेतावनी दी कि यदि कोई भविष्य में मार्ग पर अतिक्रमण करेगा तो उस पर नगर पंचायत की ओर से जुर्माना लगाया जाएगा और सख्त कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। सत्ताईस जनवरी को गंगा यात्रा कार्यक्रम के तहत प्रभारी मंत्री कपिल देव अग्रवाल ने बिजनौर गंगा बैराज और संभलगढ़ क्षेत्र का जायजा लिया। जायजा लेने के बाद कपिल देव अग्रवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि सत्ताईस जनवरी को गंगा यात्रा बिजनौर से शुरू होकर कानपुर तक जाएगी। उधर दूसरी यात्रा बलिया से शुरू होकर कानपुर इकतीस जनवरी को पहुंचेगी। इस कार्यक्रम के दौरान सत्ताईस जनवरी को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बिजनौर के संभलगढ़ पहुंचकर गंगा यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे।
महाराजगंज के हरखपुरा में एक सभा को संबोधित करते हुए अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के अध्यक्ष प्रवीण तोगड़िया ने कहा है कि राम मंदिर तो बनने जा रहा है, लेकिन देश में राम राज्य नहीं है। देश में आज ग्यारह करोड़ युवा बेरोजगार है और किसान आत्महत्या करने को मजबूर है, लेकिन सरकार इन मुद्दों पर ध्यान नहीं दे रही। वहीं नागरिकता संशोधन कानून पर कहा है कि वो एन आर सी का समर्थन करते हैं, लेकिन प्रवीण तोगड़िया ने यह भी कहा कि नागरिकता संशोधन कानून भारत सरकार की विफलता का सर्टिफिकेट भी है। मुजफ्फरनगर में रेलवे विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। क्लिप खुलने के बावजूद पटरी पर दौड़ाई ट्रेन। पटरी पर चल रहा था मरम्मत का काम और थाना खतौली क्षेत्र का ये मामला है। दो साल पहले यहीं पर एक बड़ा हादसा हुआ था, जब ट्रेन ट्रैक पर काम कर रहे लोगों पर दौड़ गई थी। उस हादसे में चौबीस से ज्यादा लोगों की जान भी चली गई थी। लखनऊ में सी ए ए के विरोध में प्रदर्शन में पुलिस ने पुलिस प्रदर्शनकारियों के खाने पीने का सामान जब्त कर लिया है, जिससे घंटाघर पर सी ए ए के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है महिलाओं का पुलिस पर गुस्सा फूट पड़ा है। महिलाओं के गुस्से को देखते हुए पुलिस के साथ प्रशासन ने आर ए एफ को भी सुरक्षा में लगा दिया है। घंटाघर के आसपास की दुकानों को पुलिस ने बंद करा दिया है। प्रयागराज के रोशनबाग में शाहीनबाग की तर्ज पर चल रहा महिलाओं का आंदोलन लगातार जारी है। सी ए ए और एन आर सी के खिलाफ चल रहे आंदोलन में युवकों ने अपने खून से अपना सिग्नेचर किया है। आंदोलन करने वाले युवकों ने बारी बारी बाकायदा डॉक्टरों से इंजेक्शन से खून निकलवाया और फिर उसको एक जगह इकट्ठा करके सफेद चादर पर खून से रिजेक्ट एन आर सी और बॉयकट सी ए ए लिखा। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स का सी ए ए, एन आर सी और एन पी आर को लेकर लगातार विरोध प्रदर्शन जारी है और इसी के चलते छात्रों ने आर्ट्स फैकल्टी से लेकर वाबे साइड गेट तक प्रोटेस्ट मार्च निकाला। साथ ही यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार के विरोध में भी जमकर नारे लगाए और पुतला भी फूका। देशभर में जहां नागरिकता संशोधन कानून और एन आर सी को लेकर बवाल मचा हुआ है, वहीं उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले में एक शादी के जोड़े ने काफी अनोखे तरीके से सी ए ए को समर्थन दिया है। उन्होंने अपनी शादी का कार्ड सी ए ए के समर्थन में छपवाया है। मुरादाबाद जिले के दुल्हे ने सी ए ए को लेकर कहा कि वो सी ए ए के बारे में जागरूकता फैलाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि लोग कानून के बारे में तथ्यों को समझें।
आगरा थाना ताजगंज पुलिस ने इंसानियत और मानवता की एक नई मिसाल पेश की है। दरअसल एक विदेशी महिला का अंतिम संस्कार का जिम्मा थाना ताजगंज पुलिस ने लिया है। आपको बताते चले कि अभी कुछ दिन पूर्व थाना ताजगंज क्षेत्र के आगरा फतेहाबाद मार्ग स्थित हेरिटेज अपार्टमेंट की तीसरी मंजिल में रहने वाली थाईलैंड की महिला अंजलि ने सुसाइड कर लिया था और मौके पर पहुंची पुलिस ने सुसाइड नोट बरामद किया था। अंजलि ने आत्महत्या की वजह आर्थिक तंगी बताते हुए अपनी इच्छा जताई थी कि उसका अंतिम संस्कार ताजनगरी आगरा में ही किया जाए और उसकी अस्थियों को विसर्जन यमुना में ही किया जाए। विदेशी महिला के सुसाइड की जानकारी विदेश मंत्रालय को भी दे दी गई है। मसूरी से विधायक गणेश जोशी ने प्लास्टिक से निजात को लेकर जागरूकता अभियान चलाया है और छात्रों की रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। विधायक ने बढ़ती ठंड को देखते हुए राजकीय इंटर कॉलेज किशुनपुर में पांच सौ बानवे छात्र छात्राओं को कोट भी बांटे। यू पी सरकार के स्वास्थ्य विभाग के सपनों पर प्रतापगढ़ का गजराही सी एच सी पानी फेरता हुआ नजर आ रहा है। यहां अस्पताल की हालात बद से बदतर हो चुकी है। ना कि हॉस्पिटल में रंगाई पुताई का काम हुआ है और ना ही यहां इलाज के लिए डॉक्टर मौजूद है। डॉक्टर को लापरवाही के चलते यहां ग्रामीणों में काफी आक्रोश नजर आ रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि हॉस्पिटल में सभी प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही के चलते सारी सुविधाएं ठप पड़ी हुई है। मथुरा वृंदावन में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए एक राहत भरी खबर सामने आई है। अब यहां बहुत जल्दी बंदरों से निजात मिलने वाला है। मथुरा वृंदावन नगर निगम को वन विभाग की तरफ से बंदर पकड़ने के लिए एन ओ सी मिल गई है और इन्हें पकड़ने का काम जल्द ही शुरू होने वाला है। करीब पहले राउंड में दो हज़ार बंदर एक साथ पकड़े जाएंगे। आपको बता दें कि यहाँ पर हजारों की संख्या में बंदर है। लोग बंदरों के आतंक से काफी ज्यादा परेशान है, जिसको रोकने के लिए नगर निगम ने कमर कस ली है। यू पी में सड़कों पर गड्ढों के चलते लगातार लोगों की सड़क हादसों का शिकार होना पड़ रहा है। हरदोई जनपद में सड़कों की हालात काफी समय से जर्जर बनी पड़ी हुई है। नेशनल हाईवे चौबीस नंबर को जाने वाला मार्ग भी काफी समय से अर्धनिर्मित हालात में पड़ा हुआ है, जिसके चलते लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बदायूं जिले में तीन तलाक की घटना सामने आई है। शौहर ने अपनी पत्नी को तीन बार तलाक कहकर छोड़ दिया। शौहर काफी समय से दहेज की भी मांग कर रहा था। मांग पूरी न होने पर पत्नी को प्रताड़ित भी कर रहा था। पुलिस मामले की रिपोर्ट दर्ज करके आगे की कार्रवाई कर रही है।
फर्रुखाबाद में फोन पर डी एम आवास को बमों से उड़ाने की धमकी देने वाले की पुलिस ने पहचान कर ली है, लेकिन इसके बावजूद अभी पुलिस के हाथ खाली ही है। इस गंभीर मुकदमे में भी पुलिस को सुस्ती पर उंगलियां उठ रही है। डी एम आवास के टेलीफोन ऑपरेटर की तहरीर पर कोतवाली फतेहगढ़ में मुकदमा दर्ज किया गया है। मामले में सी ओ सिटी ने बताया कि फोन करने वाले व्यक्ति प्रधान सुरजीत वर्मा के रूप में की गई है। उनकी पहचान सुरजीत को गिरफ्तारी के लिए दबिश भी दी जा रही है। ग्रेटर नोएडा में दो शराब तस्करों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इनके पास से पुलिस ने आठ सौ पेटी अवैध शराब बरामद की है, जिसकी कीमत करीब चालीस लाख रुपए बताई जा रही है। दरअसल पकड़ी गई शराब लुधियाना से गोरखपुर ले जाई जा रही थी। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने एक कंटेनर को पकड़ा, जिसमें ये शराब बरामद की गई है। आगरा थाना क्षेत्र में बदमाशों के सी सी टी वी फुटेज सामने आने पर इलाके में हड़कंप मच गया है। व्यापारी के घर लूट के मकसद से आए बदमाशों को सी सी टी वी कैमरे में रिकॉर्ड कर लिया गया, जिसमें बदमाशे हाथ में डंडे, सीढ़ी और कई सामान लिए नजर आ रहे हैं। पुलिस ने सी सी टी वी फुटेज निकलवाकर मामले की जांच शुरू कर दी है। जालौन में दबंगों की दबंगई देखने को मिली। बाइक से मामूली टक्कर होने पर दबंगों ने बाइक सवार युवक की बेरहमी से पिटाई कर दी है। दरअसल बाजार में भीड़ होने के कारण बाइक की मामूली टक्कर कुछ युवकों से हो गई, जिसके बाद युवकों ने बाइक सवार युवक की जमकर पिटाई कर दी है। युवक की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। औरैया में पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने बिहार और बंगाल में ज्वेलर्स की दुकानों में चोरी की घटना को अंजाम देने वाले बावरिया गैंग का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने बावरिया गैंग के दो सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया है और इसी के साथ पुलिस ने बड़ी मात्रा में अवैध हथियार और करीब आधा किलो चांदी बरामद किया। बताया जा रहा है कि पकड़े गए अपराधियों के खिलाफ औरैया समेत बदायूं में कई मुकदमे दर्ज हो चुके हैं। आगरा थाना क्षेत्र में दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है, जिसमें दो बच्चों द्वारा अपने ही नाना की कुल्हाड़ी से काटकर हत्या कर दी गई और साथ ही नानी पर भी जानलेवा हमला किया गया, जिसमें नानी गंभीर रूप से घायल बताई जा रही हैं, जिन्हें मौके पर पुलिस ने पहुंचकर अस्पताल में भर्ती कराया। दरअसल नातियों ने संपत्ति के लालच में नाना को मौत के घाट उतार दिया है, वहीं नानी को भी मारने का प्रयास किया गया। बागपत थाना क्षेत्र में बेटी जन्म के जश्न की पार्टी बाप के मौत का कारण बन गई है, जहां पार्टी के दौरान दोस्तों में हुई गाली गलौज में दोस्तों ने ही उसकी हत्या कर दी। हत्या कर शव हाईवे के पास खाली प्लॉट में फेंक दिया गया था, जिसका पुलिस ने खुलासा कर दो हत्यारों को गिरफ्तार भी कर लिया है।
कानपुर में अज्ञात युवक का शव मिलने से हड़कंप मच गया है। युवक का शव झाड़ियों में जली हुई हालात में मिली है, जिसकी सूचना ग्रामीणों द्वारा पुलिस को दी गई, जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर मामले की जांच शुरू कर दी है। गोंडा सदर तहसील में अंधेरे में काम करते हुए कर्मचारियों की तस्वीरें सामने आई है। यहां कर्मचारी मोबाइल की रोशनी से काम करने को मजबूर हो गए हैं। ऐसा एक दिन का नहीं है, बल्कि हर रोज यहां बिजली नहीं आती है। तहसील में जनरेटर है, लेकिन उसका तेल को बचाने के चक्कर में यहां तहसील के सेकंड फ्लोर पर रोज अंधेरा ही रहता है। कई बार इसको लेकर यहाँ काम करने वाले लोगों ने अधिकारियों को बताया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिसके चलते कर्मचारियों में आक्रोश नजर आ रहा है। रामपुर से सांसद आजम खान कोर्ट में पेश न होने पर कानूनी शिकंजे में फंसते नजर आ रहे हैं। कोर्ट के आदेश के बाद भी लगातार गैर हाजिर चल रहे हैं। आजम खान शनिवार को भी बुलाने के बावजूद कोर्ट में हाजिर नहीं हुए, जिसके बाद पुलिस कोर्ट ने उन्हें नोटिस जारी कर दिया है। बताया गया था इससे पहले भी आजम खान को तीन बार नोटिस जारी किया गया है। ऐसे ही एक मामले में आजम खान, उनके बेटे अब्दुल्ला आजम और पत्नी तंजीम फातिमा के नाम से मुनादी भी कार्रवाई की जा रही है। अब पांच फरवरी को इस मामले में अगली सुनवाई होनी है। आगरा आगरा में पोस्ट ऑफिस में आग लग गई। आग लगने की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई है। बाद में किसी तरह से आग पर काबू पाया गया। थाना हरीश पर्वत क्षेत्र के संचय प्लेस की घटना बताई जा रही है। कौशाम्बी में फसल बर्बाद होने से परेशान किसान सैकड़ों आवारा मवेशियों को लेकर गौशाला पहुंच गए। यहां पर केयर टेकर ने क्षमता से अधिक गोवंश होने पर गौशाला में गोवंशों को रखने से मना कर दिया। सूचना मिलने के बाद मौके पर एस डी एम ने पहुंचकर उन्होंने केयर टेकर को किसी तरह से गोवंशों को वहां रखने पर राजी कर लिया गया। उत्तर प्रदेश के मऊ जनपद के रतनपुर ब्लॉक में ब्लॉक प्रमुख पद के लिए इन दिनों राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है। ब्लॉक प्रमुख अजित कुमार धूसिया के खिलाफ इक्यानवे बी डी सी सदस्यों ने जिलाधिकारी को अविश्वास प्रस्ताव दिया था, जिसकी जांच जिलाधिकारी स्तर पर हो रही थी। और इसी बीच ब्लॉक प्रमुख को पता चला कि जिन बी डी सी सदस्यों का नाम अविश्वास प्रस्ताव देने में शामिल है, उसमें से कई बी डी सी सदस्यों को प्रकरण के बारे में जानकारी ही नहीं है। नोएडा में डबल मर्डर और लूट के मामले में फरार आरोपी को यू पी एस टी एफ ने गिरफ्तार कर लिया है। पच्चीस हजार का इनामी बिजेंद्र उर्फ विकी दो हज़ार अठारह में संभल में कैंटर चालक और परिचालक की हत्या कर कैंटर लूट के मामले में फरार था। यू पी एस टी एफ ने फरार आरोपी बिजेंद्र उर्फ विकी को गिरफ्तार कर लिया है।
पिथौरागढ़ के मुनस्यारी में पिछले दिनों से जारी बर्फबारी के कारण ढल मुनस्यारी मोटर मार्ग लगातार कई दिनों से बंद है, जबकि बर्फबारी के कारण तावाघाट नारायण आश्रम मोटर मार्ग दो दिनों से बंद पड़ा हुआ है। लंबे समय से मार्ग बंद होने के कारण मुनस्यारी में दुश्वारियां बढ़ने लगी हैं। स्थानीय लोगों के साथ ही मुनस्यारी आए पर्यटकों को भी आवाजाही में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि लोक निर्माण विभाग मार्ग खोलने में जुटा हुआ है, मगर बर्फबारी के सितम के आगे सभी प्रशासनिक इंतजाम बौने साबित होते नजर आ रहे हैं। उत्तरकाशी जिले में साल की शुरुआत में दूसरी बार अच्छी बर्फबारी हुई है, जिसमें सड़कों पर बर्फ जम गई है। लेकिन इस बीच कुछ सड़कों पर बर्फ की चादर बिछने से वाहन फंसे रहे हैं और धक्का मारकर उन्हें निकालना पड़ रहा है। वहीं पी डब्ल्यू डी ने सड़कों को खोलने के लिए जे सी बी तैनात कर दिए हैं, लेकिन फिर भी रास्ता साफ करने में परेशानी हो रही है। देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक एस बी आई ने ग्राहकों को दोहरा झटका दिया है। हाल ही में एस बी आई ने फिक्स्ड डिपॉजिट यानी एफ डी डी की ब्याज दरों में कटौती कर दी थी, तो अब आर डी यानी रिकरिंग डिपॉजिट की ब्याज पर भी कैंची चला दी है। अब एस बी आई ग्राहकों को रिकरिंग डिपॉजिट पर पहले के मुकाबले दो दशमलव एक पांच फीसदी कम ब्याज मिलेगा। भारत की दिग्गज टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने दो साल बाद कोर्ट पर वापसी करते हुए होबार्ट इंटरनेशनल टूर्नामेंट का महिला डबल्स खिताब जीत लिया है। तैंतीस साल की सानिया का पूरे टूर्नामेंट के दौरान अपने साथी यूक्रेन की नादिया किचुकेन के साथ शानदार प्रदर्शन रहा। ये सानिया का बयालीसवां डब्ल्यू टी डबल्स खिताब है, जबकि मां बनने के बाद उनका ये पहला खिताब है। देश में अर्थव्यवस्था की हालात ठीक नहीं है और अब टेलीकॉम सेक्टर के सामने भी नई मुसीबत खड़ी हो गई है। इस वजह से पंद्रह हजार लोगों की नौकरियां खतरे में है। वोडाफोन आइडिया कंपनी घाटे में चल रही है, जिससे देश के करोड़ों लोग जुड़े हुए हैं। कार्तिक आर्यन और सारा अली खान की फिल्म लव आजकल का ट्रेलर जब से लॉन्च हुआ है, सोशल मीडिया पर इसकी चर्चा रुक ही नहीं रही। ट्रेलर को देखने के बाद जनता ने Twitter पर अपना रिएक्शन दिया, तो वहीं ट्रेलर लॉन्च इवेंट से कार्तिक और सारा की बहुत सी फोटो और वीडियो खूब वायरल हो रही है। ऐसे में एक वीडियो सामने आई है जिसमें कार्तिक आर्यन सारा अली खान के पैर छू रहे हैं। इस वीडियो में सारा अपने काम के बारे में बता रही है और अचानक से कार्तिक उनके पैर छूते नजर आ रहे हैं। दोनों ने कैमरे को पोज भी दिए हैं।